Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि हमने सोचा था कि 18,000 से मार्केट बाउंस बैक कर सकती है और बिल्कुल वैसा ही हुआ है। मार्केट ऑलरेडी 18,268 चली गई है और जो मार्केट ने कल लो लगाया था वो 18,000 से थोड़ा सा नीचे का लगाया था, जो कि हमने कल और परसों की वीडियोस में डिस्कस भी किया था कि किस तरीके से मार्केट भागने की कोशिश कर सकती है और आज तो अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। तो इसको तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे बाउंस बैक आ गया है। पॉइंट सेवन नाइन परसेंट की तेज़ी थी आज, जबकि निफ्टी बैंक ने आज सपोर्ट नहीं दिया, पॉइंट वन वन परसेंट की ही तेज़ी थी। पिछले तीन चार दिनों की गिरावट में जो हल्की फुल्की गिरावट निफ्टी फिफ्टी में हो रही थी वो इसीलिए हो रही थी क्योंकि निफ्टी बैंक दो दो परसेंट ऊपर रहा, तो वो काफ़ी ज़्यादा वेटेज है निफ्टी बैंक का निफ्टी फिफ्टी में, इसीलिए अगर निफ्टी बैंक नहीं गिरता है तो काफ़ी निफ्टी फिफ्टी को सपोर्ट मिल जाता है। आज निफ्टी बैंक ने सपोर्ट नहीं किया, लेकिन बाकी के सारे सेक्टर्स ने सपोर्ट किया था, इसीलिए निफ्टी फिफ्टी पॉइंट एट परसेंट की तेज़ी के साथ बंद हुआ है। सेंसेक्स बंद हुआ है पॉइंट सिक्स परसेंट की तेज़ी के साथ। और आज निफ्टी बैंक में, जिसमें बहुत दिनों से धुलाई चल रही थी, आज उसमें अच्छी खासी बाइंग हुई है, वन पॉइंट एट परसेंट की तेज़ी निफ्टी मिड कैप में। अगर आज के टॉप गेनर्स की बात करें तो टाटा मोटर्स छः परसेंट, कल मैंने वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि टू बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने वाला है टाटा मोटर्स अपने ईवी व्हीकल्स के लिए, और आज इसमें काफ़ी तेज़ी देखने को मिली टाटा मोटर्स में। Tata steel three point nine percent, S B I life insurance three point seven five percent, Titan company three point one eight percent, Tata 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 तीन तो कंपनी टाटा की ही हैं, और उसके बाद J S W steel three percent, Nestle two point eight percent और Bajaj Finance two point seven percent. Nestle में तेज़ी आ गई है, लेकिन एच यू एल अभी भी गिरता जा रहा है। और एफ एम सी जी सेक्टर में जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, अभी फ़िलहाल सेल लगी हुई है। Bajaj Finance के आज रिजल्ट्स आने वाले हैं, जो कि हम इस वीडियो में भी डिस्कस करेंगे। तो आज ये तेज़ी आई है, क्या ये उसको जस्टिफाई करती है, इसको भी हम देखेंगे और कल क्या हो सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे। फिलहाल आज के टॉप लूजर्स की बात करें तो लूजर्स में आपको बैंक्स दिखेंगे, क्योंकि आज बैंकिंग सेक्टर ही था जो थोड़ा बहुत स्ट्रांग नहीं था। IndusInd bank two percent, I C I C I bank one point four six percent, जिसमें काफ़ी तेजी आई थी रिजल्ट्स के बाद। Power grid one percent, H U L और ये सारे बहुत छोटी छोटी गिरावट हैं। आज आप देख सकते हैं टॉप लूजर्स कोई बहुत बड़ा लूजर नहीं है, आ, सबसे बड़ा लूजर है टू परसेंट का, वो है इंडसइंड बैंक। अब बात करते हैं निफ्टी मिड कैप के टॉप गेनर्स की। इतने दिनों से हम मिड कैप गिरे जा रहा था, टॉप लूजर्स की बात कर रहे थे, तो गेनर्स की बात करना भी बनता है। आज सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट भागा है Ramco cements, I D F C first bank भागा है seven percent, Dixon technology seven percent, काफ़ी दिनों से गिरा जा रहा था डिक्सन टेक्नोलॉजी और ऐसा लग रहा था कि अच्छी वैल्यू पे आने वाला है, लेकिन जस्ट उसके ऊपर से ही बाउंस बैक कर गया है। टाटा पावर 5.5 परसेंट, दीपक नाइट्राइट पाँच परसेंट भाग गया है। दीपक नाइट्राइट का भी हम वेट कर रहे थे कि कब गिरेगा कब गिरेगा, काफ़ी गिर भी गया था, लेकिन हम इसका थोड़ा ज़्यादा वेट कर रहे थे। ऑल्दो हमने कल कम्युनिटी सेक्शन में दीपक नाइट्राइट को डिस्कस कर लिया था छोटी मोटी क्वांटिटीज़ के लिए, लेकिन अच्छी खासी बाइंग दीपक नाइट्राइट में नहीं हो पाई। अब देखते हैं आगे मौका मिलता है या नहीं मिलता है। उसके बाद है A U small finance bank, जिसमें थी पाँच परसेंट की तेज़ी।
अब दोस्तों हम आ गए हैं निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे और चार्ट पैटर्न बिल्कुल वही बन रहा है जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पे इस, ये जो एक कैंडल है इसकी विक इस गैप को क्लोज करेगी और उसके बाद यहाँ पे एक रिकवरी आ सकती है। ऐसी एक्सपेक्टेशन लग रही थी, ऐसा चांसेस लग रहे थे और ऐसा हो रहा है। अब यहाँ से मार्केट मुझे थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग लग रही है, थोड़ी सी स्टेबल लग रही है। यहाँ पे छोटी मोटी पॉजिटिविटी के साथ आप मार्केट को देख सकते हैं। कल होपफुली एक छोटी सी गैप अप ओपनिंग होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों परसों है थर्सडे और कोई मामूली थर्सडे नहीं है, वो है मंथली एक्सपायरी वाला थर्सडे। उस दिन कुछ भी गेम हो सकता है, कोई भी बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, तेज़ी आ सकती है, एनीथिंग कैन हैपन। तो हमें उसके लिए तैयार रहना चाहिए। अगर ये आपसे मौका चूक गया है यहाँ पे बाइंग का, जो कि मैंने आपको रोज़ videos में बताया था कि यहाँ पे एक डिप बनती है, अगर बाई चांस यहाँ पे मौका चूक गया है तो आप निफ्टी को मत देखिए, आप निफ्टी फिफ्टी को थोड़ी खरीद रहे हैं, तो आप निफ्टी को क्यों देख रहे हैं। निफ्टी एक दो कैंडल से बाउंस बैक कर गया है तो क्या फ़र्क पड़ता है। अभी भी ऐसे स्टॉक्स हैं जो गिरे पड़े हैं, बिल्कुल बाउंस बैक नहीं किया है जिन स्टॉक्स ने, आप चाहें तो उन पर अपना फोकस रख सकते हैं। Buying opportunities are still there. यहाँ पे सौ दो सौ पॉइंट ऊपर मार्केट के जाने से बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ सारी की सारी ख़त्म नहीं हो गई हैं। काफ़ी स्टॉक्स थे जो भाग गए हैं, जैसे दीपक नाइट्राइट भाग गया, आपका डिक्सन टेक्नोलॉजी भाग गया, लेकिन अभी भी काफ़ी स्टॉक्स हैं जो कि अवेलेबल हैं काफ़ी अच्छे प्राइस पे। अब बात करते हैं आज की अपडेट्स की। आज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आने वाले थे। आपको पता ही है क्वार्टर टू का रिजल्ट सीजन चल रहा है और ये सारे रिजल्ट्स जो भी अभी तक आ चुके हैं, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ मैंने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिए हैं। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, नीचे पिन कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इस पर मार्केट आवर्स में भी काफ़ी अपडेट्स आपको मिलते रहते हैं। फिलहाल बात करें रिजल्ट्स की, तो Bajaj Finance का जो प्रॉफिट आया है वो आया है one thousand four hundred eighty one crore versus nine hundred sixty five crore. तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हैं और Bajaj Finance के चार्ट में ये सारी चीज़ें फैक्टर्ड इन हैं, तो ये बिल्कुल सोचने की ज़रूरत नहीं है कि कल Bajaj Finance में यहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा। सारी की सारी चीज़ें फैक्टर्ड इन हैं। इनफैक्ट अगर कल प्रॉफिट बुकिंग आ भी जाती है Bajaj Finance में तो I won't be surprised. Income आई है seven thousand seven hundred and thirty one crore versus sixty five hundred one three crore Y O Y. अगर ग्रॉस एनपीएस की बात करें तो वो आए हैं 2.45 percent versus 2.96 percent quarter on quarter, जो कि अच्छी चीज़ है। एसेट क्वालिटी इंप्रूव हुई है, नेट एनपीएस भी कम हुए हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है। कोटक बैंक की बात करते हैं और कोटक बैंक ने सरप्राइजिंगली रिजल्ट्स उतने अच्छे पोस्ट नहीं किए हैं। अगर आप देखेंगे प्रॉफिट में कितनी बढ़ोतरी है, 2989 करोड़ वर्सेस 2947 करोड़, तो ये तो बहुत ही मामूली सी बढ़ोतरी है। बाकी H D F C bank, I C I C I bank और नीचे एक्सिस बैंक के रिजल्ट्स भी की बात करेंगे, वहाँ पे अच्छी खासी बढ़ोतरी आपको प्रॉफिट में दिखेगी। कोटक बैंक के रिजल्ट्स में वो बात मुझे नज़र नहीं आ रही है, जबकि कोटक बैंक रिसेंटली बहुत ज़्यादा भागा है। सो, अगर इसमें आपको कल प्रॉफिट बुकिंग दिखती है कोटक बैंक में तो बिल्कुल सरप्राइज़ होने की ज़रूरत नहीं है। नेट एनपीएस आए हैं 3.16 percent versus sorry gross NPAs आए हैं 3.16 percent versus 3.58 percent quarter on quarter, और नेट एनपीएस भी कम आए हैं One point zero nine percent versus one point three four percent quarter on quarter. So asset quality improve हुई है, जो कि ऐसी बैंक से एक्सपेक्टेड भी है, लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी आई है दैट इज़ स्लाइटली डिसअपॉइंटिंग, क्योंकि वहीं पे आप नीचे एक्सिस बैंक के रिजल्ट्स देख सकते हैं। पैट आया है three one three three crore, up by 86% Y O Y, 86% profit बढ़ के आया है एक्सिस बैंक का, और आप कोटक बैंक में देख सकते हैं। नेट एनपीएस की बात करें, नेट एनपीएस आए हैं एक्सिस बैंक के, एक सेकेंड ये छिप गया है, one point zero eight percent versus one point two percent quarter on quarter. So asset quality में इंप्रूवमेंट है, ऑल्दो इंप्रूवमेंट काफ़ी छोटा है। तो हो सकता है कल आपको एक्सिस बैंक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिले। अगर अंबुजा सीमेंट्स के रिजल्ट्स की बात करें तो अंबुजा सीमेंट्स के रिजल्ट्स आए हैं eighty nine one crore versus eight zero three crore Y O Y. UltraTech cement के रिजल्ट्स के बाद से पता चल ही गया था कि सीमेंट सेक्टर के स्टॉक्स के रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं आने वाले हैं, ऑल्दो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसमें गिरावट आई है। इनकम आई है six thousand seven hundred and forty one crore versus six thousand two hundred and sixty six crore Y O Y. So मेरे ख्याल से ये रिजल्ट्स अंबुजा सीमेंट्स के चार्ट में फैक्टर्ड इन हैं अल्ट्राटेक सीमेंट के रिजल्ट्स के बाद से ही। अब इसमें कुछ भी हो सकता है, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है या फिर थोड़ी बहुत तेज़ी भी आ सकती है, इसमें दोनों ही सिनारियोज पॉसिबल हैं। नैम इंडिया के शानदार रिजल्ट्स आए हैं दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले नैम इंडिया के रिजल्ट्स देखते हैं। NAM India quarter two profit two one three crore versus one forty five crore, almost fifty percent की बढ़ोतरी वाई ओ वाई बेसिस पे आपको नैम इंडिया के प्रॉफिट में दिख रही है। इनकम आई है four two five crore versus three twenty two crore Y O Y. Income में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी दिख रही है। और एट द सेम टाइम दोस्तों यहाँ पे हमें H D F C A M C के रिजल्ट्स दिख रहे होंगे जो कि कल आए थे। H D F C A M C के रिजल्ट्स पे अगर आप नज़र डालेंगे तो आपको क्या दिखेगा, three forty four crore versus three thirty eight crore, दो परसेंट की बढ़ोतरी आई है मात्र प्रॉफिट में, और नैम इंडिया में आई है फिफ्टी परसेंट की। और रेवेन्यू की बात करेंगे तो रेवेन्यू भी उतना अच्छा खासा कुछ बढ़ के नहीं आया था H D F C A M C का, इसीलिए स्टॉक गिर भी रहा है। और in fact H D F C A M C का स्टॉक सिर्फ गिर ही नहीं रहा है, बहुत टाइम तक कंसोलिडेट कर रहा है और उसके बाद अब थोड़ा सा गिर रहा है, और बीच में स्टेक सेल की वजह से तो काफ़ी गिर ही गया था। नैम इंडिया के रिजल्ट्स मुझे as compare to H D F C M C बहुत ही शानदार नजर आए हैं, और कंपेयर नहीं भी करें तब भी बहुत ही शानदार रिजल्ट्स हैं। तो नैम इंडिया में आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है, ऑल्दो स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी भागा हुआ है, बिल्कुल इस तरीके की ट्रेजेक्ट्री है। नैम इंडिया में कोई खास गिरावट नहीं आई है। H D F C M C तो कब से कंसोलिडेट कर रहा है, लेकिन इसके बाद भी मुझे नैम इंडिया में तेज़ी नज़र आ रही है और ऐसा हो सकता है कि कल आपको नैम इंडिया में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिले। तो दोस्तों ये थे आज की अपडेट्स और मैंने आपके साथ आज के सारे रिजल्ट्स डिस्कस कर लिए हैं। जो रिजल्ट्स अभी तक नहीं आए हैं वीडियो के बनाने के टाइम पे, बाकी रिजल्ट्स मैं इसके बाद टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, तो आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक लाइन में सारे रिजल्ट्स की हेडलाइन पता चल जाए और बेसिक बेसिक चीज़ें पता चल जाए। और किसी कंपनी में आपका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप जाके बी एस ई की साइट से उसकी पूरी पी डी एफ पढ़ सकते हैं। अदरवाइज़ आपको सिर्फ समरी चाहिए तो यहाँ पर अच्छी खासी आपको समरी मिल जाती है, क्योंकि एक दिन में बीस बीस कंपनी के रिजल्ट्स आते हैं तो आप सारी की सारी पीडीएफ तो पढ़ नहीं सकते। एक बार में बस गो थ्रू कीजिए टेलीग्राम चैनल पे और आपको एक आइडिया लग जाता है कि किस तरीके के रिजल्ट्स आ रहे हैं।
दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks watching guys, I will see you next time.